आज का हमारा टॉपिक है reproductive system in branchiostoma. Branchiostoma के अंदर जनन तंत्र। तो हमने यहाँ पे एक नॉर्मल branchiostoma का डायग्राम बनाया है। आगे की तरफ ये रोस्ट्रम वाला भाग है, ये ओरल हुड है और यहाँ पे गोनेड्स हमने दिखाए हुए हैं। ये फेरिक्स का वाला भाग, भाग है, ग्रसनी का पार्ट यहाँ पे है, पीछे कॉडल पार्ट है, पूंछ का पार्ट है। यहाँ पे हमने नोटोकॉर्ड दिखाया है, उसके ऊपर नर्व कॉर्ड पाई जाती है। यहाँ पे एट्रियोपोर पाया जाता है, यहाँ पे एट्रियोपोर पाया जाता है। तो इसके अंदर branchiostoma के अंदर जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं वो गोनेड्स होते हैं। रिप्रोडक्टिव ऑर्गन गोनेड्स होते हैं। गोनेड्स के अंदर ही टेस्टिस और ओवरी पाई जाती है। गोनेड्स के अंदर ही टेस्टिस और ओवरी प्रेजेंट रहती है। एनिमल जो होता है वो यूनिसेक्सुअल होता है, मेल और फीमेल दोनों अलग अलग होते हैं। लेकिन क्या होता है कि ये सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म नहीं दिखाते हैं, लैंगिक द्विरूपता इनके अंदर नहीं पाई जाती है। टेस्टिस या ओवरी, मतलब टेस्टिस या ओवरी का मतलब होता है गोनेड्स, क्योंकि गोनेड्स के अंदर ही प्रेजेंट रहते हैं टेस्टिस और ओवरी। तो ये जो गोनेड्स होते हैं इनकी हम लोकेशन देखेंगे तो ये कहाँ मिलते हैं, फेरिक्स के बिल्कुल नीचे, फेरिक्स के नीचे और बॉडी वाल के ऊपर की तरफ में, फेरिक्स के नीचे बॉडी वाल के ऊपर की तरफ में एट्रियल कैविटी के अंदर लटके हुए पाए जाते हैं। एट्रियल कैविटी के अंदर लटकी हुई अवस्था के अंदर ये गोनेड्स प्रेजेंट रहते हैं। ये जो गोनेड्स होते हैं ये 26 से लेकर 27 पेयर पाए जाते हैं। 26 से लेकर 27 पेयर गोनेड्स इसके अंदर प्रेजेंट रहते हैं। और ये बॉडी के जो सेगमेंट होते हैं 25 सेगमेंट से लेकर 51 सेगमेंट तक फैले हुए रहते हैं। मैंने पहले बोला था कि मायोटोम्स की वजह से इसकी जो बॉडी होती है वो सेगमेंटेड दिखाई देती है। पिछले ही लेक्चर में हमने देखा था कि मायोटोम्स की वजह से इसकी बॉडी जो होती है सेगमेंटेड दिखाई देती है। वैसे बॉडी में सेगमेंट नहीं होते हैं, लेकिन मायोटोम की वजह से ऐसा सेगमेंटेड लगता है हमें। तो 25 सेगमेंट से लेकर 51 सेगमेंट तक ये जो गोनेड्स होते हैं वो फैले हुए रहते हैं। ये थोड़ा आ, जो ग्रसनी का आगे का भाग रहता है वहां से लेकर पीछे एट्रियोपोर तक फैले हुए रहते हैं। ग्रसनी के आगे के भाग से लेकर और पीछे जहां पे एट्रियोपोर होता है वहां पे पंक्ति के रूप में पाए जाते हैं, क्यू के रूप में रहते हैं। तो ये तो उनकी लोकेशन हो गई। एट्रियम कैविटी के अंदर ये लटके हुए पाए जाते हैं। <clears throat> टेस्टिस और ओवरी दोनों की जो स्ट्रक्चर होती है एक समान होती है। टेस्टिस और, और ओवरी की दोनों की स्ट्रक्चर होती है वो एक समान होती है। टेस्टिस से स्पर्म बनते हैं और ओवरी जो होती है वो ओवा का निर्माण करती है। इसके अंदर गोनोडक्ट नहीं पाई जाती है, स्पर्म या ओवा बनते हैं, गोनोडक्ट नहीं मिलती है, स्पर्म या ओवा का फॉर्मेशन होता है जो सीधे ही किसके अंदर डिस्चार्ज होते हैं, एट्रियल कैविटी के अंदर, एट्रियल कैविटी के अंदर डिस्चार्ज कर दिए जाते हैं। अब हम देखते हैं एक गोनेड की स्ट्रक्चर। जो एक गोनेड होता है उसकी संरचना इस प्रकार से होती है। इसके अंदर दो कैविटी पाई जाती है, गोनेड्स के अंदर दो कैविटी पाई जाती है। जो सबसे अंदर वाली जो कैविटी हमने बना रखी है उसे बोलते हैं primary gonidial cavity, primary gonidial cavity. और जो बाहर की तरफ में ये जो कैविटी है येलो कलर में, इसे हम बोलते हैं सेकेंडरी गोनिडियल कैविटी। जो प्राइमरी गोनिडियल कैविटी होती है उसके अंदर की जो लेयर होती है, अंदर वाली जो लेयर होती है उसे बोलते हैं फोलिक्यूलर एपिथेलियम, फोलिक्यूलर एपिथेलियम बोलते हैं।
यहाँ पे हमने जो, यहाँ पे हमने ब्लड वेसल्स दिखाए हैं, ब्लू कलर में ब्लड वेसल्स प्रेजेंट रहते हैं। ये जो ब्लड वेसल्स होते हैं ये क्या काम करते हैं, जो जर्म सेल्स होती है वो उनको ब्लड सप्लाई करने का काम करते हैं। अब ये जो फोलिक्यूलर, फोलिक्यूलर एपिथेलियम होती है इसी से ये जर्म सेल का निर्माण होता है। जो जर्म सेल्स बनती है उसी से ही, उसी उनका निर्माण किससे होता है, फोलिक्यूलर एपिथेलियम से। ये जो अंदर वाली जो लेयर होती है इसी से ही जर्म सेल्स का निर्माण होता है। बाहर हमने एट्रियल कैविटी दिखाई है, बाहर एट्रियल कैविटी, और ये हमने दिखाया है एट्रियल एपिथेलियम, एट्रियल एपिथेलियम। अब ये जो लेयर होती है फोलिकुलर लेयर जो होती है ये जर्म सेल्स का निर्माण करती है। इस तरह से जर्म सेल्स बनती हैं। इन जर्म सेल्स में एक नलिका का रचना के द्वारा ये एट्रियल कैविटी के अंदर खुलती है। और यहाँ पे हमने ब्लड वेसल्स दिखाई है जो इन जर्म सेल्स को ब्लड सप्लाई करने का काम करती है। अब होता क्या है, जैसे ये जर्म सेल्स है तो ये स्पर्म और ओवा का फॉर्मेशन इसके अंदर होता है और इसमें से एक नलिका के द्वारा ये एट्रियल कैविटी तक पहुँचते हैं। यहाँ पे एट्रियल एपिथेलियम रहता है जो इनको, जो इनके रास्ते में क्या करता है, अवरोध उत्पन्न कर देता है, मार्ग में इनके बाधा उत्पन्न कर देता है। <clears throat> तो जैसे ही यहाँ पे स्पर्म और ओवा यहाँ पे आते हैं तो इसकी जो एपिथेलियम होती है उसमें बाहर की लेयर, एक बाहर की तरफ एक लेयर पाई जाती है, वो लेयर जो होती है वो गल जाती है। बाहर की जो इसकी लेयर होती है वो गल जाती है। गलने से क्या होगा, इसको रास्ता मिल जाता है। वो लेयर क्या कहलाती है, गलने से इसको और स्पेस मिल जाता है। उस स्पेस को हम क्या बोलते हैं, केकाट्राइस बोलते हैं, केकाट्राइस बोलते हैं। जैसे ही यहाँ से स्पर्म और ओवा आते हैं तो यहाँ पे ये जो एट्रियल एपिथेलियम होती है, ये जो एट्रियल एपिथेलियम है वो उसको स्पर्म और ओवा के मार्ग में बाधा उत्पन्न कर देती है। तो जैसे ही ये यहाँ पे पहुँचेंगे तो इसकी बाहर की जो लेयर होती है वो गल जाती है। गलने से स्पेस मिल जाता है, इसको जगह मिल जाती है आगे एट्रियल कैविटी में जाने के लिए। उस स्पेस को हम क्या बोलते हैं, केकाट्राइस बोलते हैं। उसके बाद में जैसे ही स्पर्म जो और ओवा जो होते हैं स्पेस इनको मिलेगा तो ये एट्रियल कैविटी के अंदर डिस्चार्ज होता है। अब एट्रियल कैविटी में क्या होता है, एट्रियोपोर प्रेजेंट रहता है। एट्रियोपोर एक छिद्र पाया जाता है, उस छिद्र के द्वारा ये स्पर्म और ओवा पानी के अंदर डिस्चार्ज हो जाते हैं। फर्टिलाइजेशन जो होता है वो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, पानी के अंदर होता है, शरीर के बाहर होता है। तो इस प्रकार से गोनिडल की स्ट्रक्चर होती है। अब हम देखते हैं कि ओवा की जो स्ट्रक्चर होती है, पहले हम देख लेते हैं इसका फेरिक्स के अंदर ये कैसे दिखाई देते हैं। इस तरह से फेरिक्स का हमने एक टीएस बनाया है। यहाँ पे फेरिक्स प्रेजेंट रहती है और इसे बोलते हैं डोर्सल रोटा। फेरिक्स के नीचे क्या प्रेजेंट रहते हैं, गोनेड्स पाए जाते हैं। यहाँ पे हमने गोनेड्स दिखाए हैं तो ये फेरिक्स के नीचे वाले भाग में है और ये है एट्रियल कैविटी, इसके बाहर की जो लेयर है वो एट्रियल एपिथेलियम कहलाती है और ये क्या है, एट्रियम। तो एट्रियम के अंदर ये लटके हुए पाए जाते हैं। गोनेड्स जो रहते हैं वो फेरिक्स के नीचे एट्रियम के अंदर लटके हुए पाए जाते हैं। बाहर ये बॉडी वाल है और बॉडी वाल के ऊपर की तरफ में रहते हैं। तो ये है इसका लोकेशन। यहाँ पे मायोटोम्स प्रेजेंट रहते हैं, मायोटोम्स यहाँ पे पाए जाते हैं, जिसकी वजह से इसकी जो बॉडी होती है वो सेगमेंटेड दिखाई देती है।
अब एक ओवा की जब स्ट्रक्चर देखेंगे तो इस प्रकार से दिखेगी। एक ओवा की स्ट्रक्चर होती है वो इस प्रकार से दो इसके अंदर पोल पाए जाते हैं। ऊपर की तरफ एनिमल पोल रहता है, नीचे की तरफ में वेजिटल पोल रहता है। बाहर की जो लेयर रहती है वो विटेलाइन मेम्ब्रेन कहलाती है। विटेलाइन मेम्ब्रेन में ऊपर की तरफ में एनिमल पोल की तरफ में एक फर्स्ट पोलर बॉडी होती है, फर्स्ट ध्रुवीय काय बोलते हैं इसको। फर्स्ट पोलर बॉडी पाई जाती है। अंदर एक बड़ा न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है जिसमें योक भरा हुआ रहता है, पीतक भरा रहता है। ये जो पीतक रहता है कम, कम मात्रा के अंदर इसके अंदर पीतल, पीतक जो होता है वो कम मात्रा के अंदर पाया जाता है, योक जो होता है वो कम पाया जाता है। तो इसे क्या बोलते हैं, लेसी लेथल बोलते हैं, लेथिलेसल टाइप का बोलते हैं इसको। योक साइटोप्लाज्म इसके अंदर भरा होता है। तो ये है एक ओवा की स्ट्रक्चर। और स्पर्म की स्ट्रक्चर देखेंगे तो इस प्रकार से स्पर्म रहता है, तीन भागों के अंदर डिवाइड रहता है, हेड, मिडल पीस और टेल के अंदर। हेड जो वाला, हेड का जो पार्ट होता है वहां पे एक्रोसोम पाया जाता है, हेड के ऊपर एक्रोसोम रहता है, फिर मिडल पीस और टेल, तीन भागों में एक्रोसोम डिवाइड रहता है। तो हमारे जो सिलेबस था उसमें ये स्ट्रक्चरल पार्ट ही है, स्ट्रक्चर पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद में इस, इस टॉपिक के साथ में ही जो branchiostoma है वो हमारा कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट चैप्टर में दूसरे एनिमल के बारे में पढ़ेंगे। Thank you.